Hello everyone, welcome to my channel. I am Paniksha Bhardwaj. तो आज के लेक्चर में हम क्लास एट की एसएसटी के HISTORY का chapter number eight that is Women, Caste and Reform पढ़ेंगे। इससे पहले मैंने इस चैप्टर का फर्स्ट वीडियो अपलोड कर दिया है, जिन्होंने नहीं देखा वो जाके देख लें। थोड़ा सा मैं बता दूं, हमने फर्स्ट वीडियो में देखा था कि वुमेंस की लाइफ जो थी वो कितनी मिजरेबल थी, वुमेंस को एजुकेशन नहीं लेने दी जा रही थी। जिस वुमेन का हस्बैंड मर जाता था या जिसकी डेथ हो जाती थी तो उन वुमेंस को ज़िंदा जला दिया जाता था। अच्छा, जिनके हस्बैंड जो ज़िंदा नहीं जल जलती थी या जिनको ज़िंदा नहीं जलाया जाता था उनको पूरी ज़िंदगी जो था वो विधवा बन के रहना पड़ता था। तो बहुत सारे रिफॉर्म्स जो थे वो चेंजेस जो थे वो रिफॉर्मर्स के द्वारा लाए गए थे ताकि वुमेन जो है वो दोबारा शादी करें, एजुकेशन प्रोवाइड करें। तो ये सारी चीज़ें जो थी ये रिफॉर्मर्स के द्वारा की जा रही थी। अब हम देखेंगे girls begin going to school. जो लड़कियाँ थी उनको स्कूल जो था वो जाना उन्होंने शुरू कर दिया था। आ, बहुत सारे रिफॉर्मर जो थे उन्होंने ये महसूस किया कि लड़कियाँ जो हैं अगर वो एजुकेशन लेंगी, एजुकेशन लेंगी क्या, मतलब लड़कियों का एजुकेशन लेना इतना ज़रूरी है कि जो कंडीशन है वुमेंस की उसके अंदर इम्प्रूवमेंट लाने के लिए, अगर एजुकेशन नहीं दी जाएगी लड़कियों को तो उनकी कंडीशन जो है वो चेंज नहीं होगी या उनके उसके अंदर बदलाव नहीं आएगा। विद्यासागर जो थे, देखिए ये है ईश्वरचंद विद्यासागर जिन्होंने वुमेन विडो रीमैरी एक्ट, ठीक है, विडो रीमैरी एक्ट के लिए जो था वो अपील करा था या मूवमेंट चलाई थी। तो विद्यासागर जो हैं उन्होंने कलकत्ता के अंदर और भी जो रिफॉर्मर्स थे बॉम्बे के, उन्होंने स्कूल्स जो थे वो लड़कियों के लिए खोले। जब फर्स्ट स्कूल ओपन हुआ मिड नाइनटीन सेंचुरी में तो बहुत सारे लोग जो थे वो डर गए। डरने के पीछे कारण क्या था कि लोग ये सोचने लगे कि अब लड़कियों जो है वो घरों से बाहर निकलेंगी, अब उन, जब वो घर से बाहर निकलेंगी तो घर के काम जो है वो डोमेस्टिक ड्यूटीज़ जो थी उनके, जैसे खाना बनाना, कपड़े धोना, झाड़ू पोछा करना, ठीक है, ये सारे के सारे काम जो है वो कौन करेगा अगर लड़कियाँ घर से बाहर चली जाएंगी। Moreover girls had to travel through public places in order to reach school. साथ ही साथ में लड़कियां जो हैं उनको पब्लिक प्लेसेस से गुजर के जाना होगा स्कूल पहुंचने के लिए। बहुत सारे लोग जो थे वो ये भी सोचने लगे कि अगर लड़कियां घर से बाहर जाएंगी तो उनके ऊपर बहुत ही गंदा इन्फ्लुएंस जो है वो पड़ेगा। They felt that girls should stay away from public spaces. उनका ये भी मानना था लोगों का, ऑर्थोडॉक्स पीपल्स का। ऑर्थोडॉक्स पीपल्स वो होते हैं जो कि बड़ी बहुत ही पुराने ख्यालात के होते हैं। तो उनका ये मानना था कि लड़कियाँ जो हैं वो घरों घर से बाहर ना जाएँ और पब्लिक प्लेसेस में तो वो बिल्कुल भी ना जाएँ। Therefore throughout the nineteen century, nineteen century के आते आते बहुत सारी वुमेन जो थी वो एजुकेट होने लगी। और एजुकेट कैसे होने लगी, वो घर में ही एजुकेशन जो थी वो लेती थी अपने फादर्स या अपने हस्बैंड्स के द्वारा। जो कंवारी लड़कियाँ होती थी वो अपने पिताजी से एजुकेशन लेती थी और जिनकी शादी हो जाती थी तो उनके लिबरल हस्बैंड जो थे वो उनको एजुकेशन प्रोवाइड करते थे, लेकिन घर के अंदर ही। समटाइम्स वुमेन टॉट देमसेल्व्स, और कई बार ऐसा होता था वुमेन्स ही वुमेन्स को क्या करती थी, खुद ब खुद पढ़ लेती थी।
Do you remember what you read about uh, Raj Sundari Devi in your book, uh, in your book Social and Political Life last year? तो सेवन्थ में आपने पढ़ा होगा कि राज सुंदरी जो थी वो किस तरीके से उन्होंने अपनी एजुकेशन जो थी वो खुद से उन्होंने ली। She was one of those, वो एक वो लड़की थी जिन्होंने मतलब छुप कर पढ़ना लिखना सीखा अपनी आ, मतलब अंधेरे रात को अंधेरे में, दिन को वो सारा काम कर लेती थी और रात को वो क्या करती थी, मोमबत्ती की लाइट में वो क्या करती थी, पढ़ती थी। In the later part of the century, जैसे ही नाइनटीन सेंचुरी ये ख़त्म हुआ तो schools for girls were establish by the Arya Samaj. Arya Samaj के द्वारा भी बहुत सारे स्कूल जो थे वो लड़कियों के लिए खोले गए पंजाब में, एंड ज्योतिराव फूले जो थे उन्होंने महाराष्ट्र में लड़कियों के लिए स्कूल खोला। देखिए यहाँ पे ये एक फिगर दिया हुआ है आपको यहाँ पे नीचे, ये वाला फिगर यहाँ पे आपको बताया है। ये फिगर किसका है, ये है स्टूडेंट्स ऑफ हिंदू महिला विद्यालय। 1875 में ये महा हिंदू महा महिला विद्यालय जो था वो ओपन हुआ था। तो ये स्टूडेंट्स जो हैं ये हिंदू महिला विद्यालय की हैं। When girls schools were first setup in the nineteen century, जब पहला स्कूल जो था लड़कियों का वो नाइनटीन सेंचुरी में ओपन हुआ, तो ये माना गया कि जो करिकुलम है गर्ल्स का, करिकुलम मतलब जो सिलेबस होगा या जो लड़कियों को स्कूल के अंदर पढ़ाया जाएगा वो लड़कों से कम होगा। कहने का ये मतलब था जैसा लड़कों को पढ़ाया जा रहा है वैसा नहीं पढ़ाया जाएगा, उनसे कम पढ़ाया जाएगा। लेकिन हिंदू महिला विद्यालय जो था वो पहला इंस्टीट्यूशन था जिसने लड़कियों को सेम एजुकेशन जो थी वो दी जैसे बॉयज़ को मिल रही थी उसी समय पे। जिस तरह से आदमियों को पढ़ाया जाता था या लड़कों को पढ़ाया जाता था उस समय पे, वैसे ही एजुकेशन जो थी वो लड़कियों की भी उस टाइम पे सेम दी जा रही थी। देन उसके बाद क्या है, aristocrat Muslim house hold. Aristocratic यानी कि आप बोल सकते हैं अमीर लोग, ठीक है। जो अमीर मुस्लिम जो थे नॉर्थ इंडिया के, उस उन्होंने क्या किया, वुमेन्स को, को, आ, को कुरान जो था वो अरेबिक में पढ़ना सिखाया। They were taught by women who came home to teach. उनको घर पे ही पढ़ाया जाता था और वो घर पे पढ़ाने के लिए भी उनको औरत ही आती थी। सम रिफॉर्मर सच एज, कुछ रिफॉर्मर जो थी जैसे कि मुमताज़ अली, उन्होंने री इंटरप्रिएट किया वर्सेस को from the Quran to argue for women's education. Verses जैसे कि कुरान के अंदर जो भी लिखा होगा, ठीक है, उनको वर्सेस बोल सकते हैं हम। तो उन्होंने बोला कि भाई कहीं भी कुरान पे ऐसा नहीं लिखा हुआ है कि वुमेंस को एजुकेशन नहीं देनी चाहिए। तो पहला जो उर्दू का नॉवल था, उपन्यास जो था, लेट नाइनटीन सेंचुरी में लिखा गया। इसके अलावा these were meant to encourage, ये इसलिए लिखे जा रहे थे ताकि वुमेंस को इनकरेज किया जाए कि वो लिखें, वो पढ़ें और उनको साथ ही साथ में रिलीजन और डोमेस्टिक मैनेजमेंट के बारे में पता चल सके और उनको बताया जा सके कि पढ़ना भी कितना ज़रूरी है। उनको धर्म के बारे में पढ़ाया जा रहा था, घर के घरेलू कामों के बारे में पढ़ाया जा रहा था, ठीक है। ये जो मतलब उर्दू नॉवेल्स आ रहे थे ना, इन उर्दू नॉवेल्स में यही लिखा हुआ था कि वुमेंस को एजुकेशन दी जाए उनके रिलीजन से रिलेटेड, उनके डोमेस्टिक मैनेजमेंट के रिलेटेड, के मतलब घर के काम वगैरह करना उनके लिए ज़रूरी है। देन उसके बाद अब क्या था, वुमेन राइट अबाउट वुमेन। अब औरतें ही जो थी वो औरतों के लिए लिख रही थी। जैसे कि अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी की हम बात करें, मुस्लिम वुमेन जो थी, जैसे कि भोपाल की बेगम जो थी, उनका एक इम्पॉर्टेंट रोल रहा एजुकेशन को वुमेन्स के अमंग प्रमोट करने का। जैसे कि they founded a primary school for girls at Aligarh. Aligarh में उन्होंने एक प्राइमरी स्कूल जो था लड़कियों के लिए खोला। उसके बाद एक और वुमेन थी जिनका नाम था बेगम रुकैया। बेगम रुकैया जो थी उन्होंने रुकैया शखावत हुसैन, ठीक है, बेगम रुकैया शखावत हुसैन जो थी इन्होंने भी मुस्लिम गर्ल स्टार्टेड स्कूल्स, इन्होंने भी स्कूल खोले मुस्लिम गर्ल्स के लिए पटना और कलकत्ता के अंदर। She was, देखिएगा, Uh, she was a fearless critic of conservative ideas, arguing the, that religious leaders of every faith accorded an inferior place to women. ये कंजर्वेटिव आइडियाज़ वाले लोगों से ना मतलब थोड़ा उनकी, उनको मतलब क्रिटिक करती रहती थी, क्रिटिसाइज़ करती रहती थी, क्योंकि जो छोटी सोच के लोग होते थे ना उनसे इनका बनता नहीं था। और ये बोलते थे कि जो रिलीजियस लीडर हैं, ठीक है, जो धर्म के लीडर हैं वो मतलब लोगों के अंदर ये बातें डालते हैं या उनका ये मानना है कि जो वुमेंस हैं उनकी जगह क्या है, निचली है, वो छोटी हैं, वो आदमियों के कंपैरेटिवली छोटी हैं। फिर एटीन एटीज़ के आते आते इंडियन वुमेन जो थी वो यूनिवर्सिटीज़ के अंदर भी उन्होंने एंटर करना शुरू कर दिया। कुछ वुमेन जो थी वो डॉक्टर्स बन चुकी थी, कुछ जो थी वो टीचर्स बन बन चुकी थी। बहुत सारी वुमेन जो थी, ठीक है, many women began to write and publish their critical views on the place of women in society. और बहुत सारी औरतों ने लिखना शुरू कर दिया और पब्लिश करना शुरू कर दिया uh, बहुत सारी चीज़ों को जिसमें वो वुमेन की प्लेस जो थी सोसाइटी के अंदर क्या थी उनके बारे में वो बताती थी। जिसमें ताराबाई शिंदे जो थी एक वुमेन थी जो कि घर पे ही पढ़ी थी, पूना की ये वुमेन थी, ठीक है। ताराबाई शिंदे जो थी ये पूना से थी और इन्होंने अपनी एजुकेशन जो थी वो घर पर ही रह के की थी। और इन्होंने एक बुक जो थी वो पब्लिश की जिसका नाम था स्त्री पुरु पुरुष तुलना, ठीक है, स्त्री पुरुष तुलना, a comparison between women and man. ये बुक जो थी ये बताती थी कि आदमी और औरत के बीच में क्या कंपैरिजन है। इसमें ये बताया गया था बहुत सारे सोशल डिफरेंसेस जो हैं आदमी और औरत के बीच में, इसको इन्होंने क्रिटिसाइज़ किया था। फिर उसके बाद आती हैं पंडिता रामाबाई, ये पिक्चर है पंडिता रामाबाई की। तो पंडिता रामाबाई जो थी एक ग्रेट स्कॉलर थी संस्कृत की, इनको बहुत अच्छी नॉलेज थी संस्कृत की। इन्होंने ये महसूस किया कि Hinduism was oppressive towards women and wrote a book about the miserable lives of upper caste Hindu women. इन्होंने बोला कि हिंदुइज्म जो है वो हिंदुइज्म यानी कि हिंदू धर्म के लोग जो हैं वो वुमेन्स के प्रति बहुत ही ज़्यादा उनको ऑप्रेस कर रहे हैं, दबा रहे हैं। और उन्होंने उन्हीं के अगेंस्ट एक बुक लिखी। इन्होंने बताया कि हिंदू वुमेन जो है अपर कास्ट की वो कितनी ही मिजरेबल लाइफ जो है वो क्या कर रही हैं, स्पेंड कर रही हैं या व्यतीत कर रही हैं। इन्होंने विडो होम जो था वो खोला पूना में ताकि ये शेल्टर दे सके विधवा औरतों को जिनको, जिनके हस्बैंड की डेथ हो गई है। हस्बैंड की डेथ के बाद उनके जो हस्बैंड के रिलेटिव्स हैं वो उनको बहुत ही बुरी तरीके से क्या करते हैं, ट्रीट करते हैं। हियर वुमेन वर ट्रेंड, यहाँ पे वुमेन्स को ट्रेंड किया जाता था ताकि वो अपने आप को इकोनॉमिकली जो है वो सपोर्ट कर सकें। देन उसके बाद needless to say all this more than alarm the orthodox. और इसके अलावा ऑर्थोडॉक्स लोग जो थे वो मतलब बोलते ही रहते थे। ऑर्थोडॉक्स लोग वो होते हैं जो कि मतलब पुराने रीति रिवाजों को लेके ही चलते हैं, वो नहीं चाहते कि कोई भी बदलाव आए या कुछ भी चेंज लाया जाए, ठीक है। वो वो सोचते हैं कि जिस तरीके से चलता आ रहा है वैसे ही होता रहे। फॉर इंस्टेंस इसके अलावा बहुत सारे हिंदू नेशनलिस्ट जो थे उन्होंने ये महसूस किया कि हिंदू वुमेन जो है वो वेस्टर्न वेज को अडॉप्ट कर रही हैं, जिसकी वजह से हिंदू कल्चर जो है वो करप्ट हो रहा है और हिंदू इंडिया के अंदर जो फैमिलीज़ हैं उनकी वैल्यूज़ जो है वो कम हो रही हैं। ऑर्थोडॉक्स मुस्लिम, जो ऑर्थोडॉक्स मुस्लिम थे वो भी बहुत ज़्यादा परेशान थे इन चेंजेस को लेके, इन चेंजेस के इम्पैक्ट को लेके। जैसे कि आपने देखा नाइनटीन सेंचुरी का एंड हो रहा था, women themselves were actively working for reform. Womens जो थी वो खुद भी काम करने लगी थी ताकि रिफॉर्म जो है वो लाया जा सके या चेंज जो है वो लाया जा सके। उन्होंने बुक्स लिखी, मैगजीन्स को एडिट करना शुरू किया, स्कूल्स जो थे वो फाउंड किए यानी कि एस्टैब्लिश किए, ट्रेनिंग सेंटर्स खोले, वुमेंस एसोसिएशंस भी खोली ताकि वुमेंस के अंदर बदलाव लाया जा सके। तो अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी के स्टार्टिंग में ही they formed political pressure groups, उन्होंने पॉलिटिकल प्रेशर ग्रुप्स भी, ग्रुप्स भी फॉर्म किए ताकि to push through laws for female suffrage. Female suffrage, suffrage का मतलब हो गया right to vote, voting right, ठीक है। वुमेंस के पास पहले वोटिंग राइट नहीं था, तो वुमेंस ने पॉलिटिकल प्रेशर ग्रुप्स के लिए की फॉर्मेशन की ताकि जो है लॉज बनाए जाएं ताकि वुमेंस भी क्या कर सके, वोट दे सके। And better health care and education for women, और बेटर हेल्थ केयर और एजुकेशन वुमेन की एजुकेशन के लिए स्टेप्स जो थे वो उठाए गए। कुछ जो थी उन्होंने नेशनलिस्ट और सोशलिस्ट मूवमेंट्स को भी ज्वाइन कर लिया था नाइनटीन ट्वेंटीज़ के स्टार्ट से ही। तो ट्वेंटी सेंचुरी में क्या हुआ, लीडर जैसे कि जवाहरलाल नेहरू एंड सुभाष चंद्र बोस, इन्होंने भी जो था ये डिमांड करा कि ग्रेटर इक्वालिटी और फ्रीडम जो है वो वुमेंस को मिलनी चाहिए। मतलब वुमेंस के साथ उन्होंने सपोर्ट करना शुरू कर दिया और उन्होंने भी डिमांड करना शुरू कर दिया कि वुमेंस को जो है वो आज़ादी दी जाए, साथ ही साथ में उनके साथ इक्वालिटी जो है वो ट्रीट की जाए। National leaders promise that there would be full suffrage for all man and women and after independence. और जो नेशनलिस्ट लीडर थे, ठीक है, जब ब्रिटिशर्स इंडिया के अंदर आए हुए थे और जब नेशनलिस्ट की फीलिंग जो थी वो लोगों के अंदर जाग रही थी कि भाई हमें ब्रिटिशर से आज़ादी चाहिए, तो उस समय पे नेशनल लीडर्स जो थे उन्होंने प्रॉमिस किया कि राइट टू वोट जो है, जैसे आदमियों को अधिकार है वोट देने का, वैसे वुमेंस को भी अधिकार मिलेगा वोट देने का, और ये सारी चीज़ें जो है वो अभी इंडिपेंडेंस के बाद भी चल रही हैं। However till then they asked women to concentrate on the anti British struggles, और उसके लिए उन्होंने बोला कि भाई आप भी एंटी ब्रिटिश स्ट्रगल्स में अपनी कंसंट्रेशन या, या फिर अपनी जो आप बोल सकते हैं इन्वॉल्वमेंट जो है वो दिखाएँ। उसके बाद क्या है, ये देखिए लॉ अगेंस्ट चाइल्ड मैरिज। आपको पता है चाइल्ड मैरिज भी जो है वो अभी भी मतलब ट्वेंटी परसेंट आप बोल सकते हैं इंडिया के अंदर अभी भी हो रही है, उस समय पे तो बहुत ही ज़्यादा थी। ये पिक्चर जो है ये बता रही है कि एक ब्राइड है जो कि आठ साल की है, मतलब ये आठ साल की लड़की है जिसकी शादी करवाई जा रही है। तो जैसे जैसे वुमेन ऑर्गेनाइजेशन बढ़ती जा रही थी, वुमेन्स इन इशूज़ पे लिखने लगी, मोमेंटम जो था रिफॉर्म का वो बढ़ने लगा। मोमेंटम मतलब बहुत तेज़ी से बदलाव के लिए औरतें जो भी थी वो खड़ी हो गई। People challenge another establish custom that of child marriage. अब लोग जो थे वो दूसरे रीति रिवाज जो एस्टैब्लिश किया हुआ था, ठीक है, बाल विवाह जिसको बोलेंगे, इसके लिए लोग जो थे वो खड़े हो चुके थे। There were a number of Indian legislators in the central legislative assembly who fought to make a law preventing child marriage. बहुत सारे लेजिस्लेटर्स जो थे, आप बोल सकते हैं, जिनको बैरिस्टर्स बोल सकते हैं, ठीक है, वो खड़े हो गए सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में और वो बोलने लगे कि ऐसा लॉ बनाया जाए ताकि चाइल्ड मैरिज को रोका जा सके। तो नाइनटीन में क्या हुआ था, child marriage restraint act was passed without the kind of bitter debates and struggles that earlier laws had seen. कहने का ये मतलब है कि 1929 में चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट यानी कि अब बाल विवाह पे रोक लगा दी थी। ए, पहले जो था जैसे सती प्रथा को ख़त्म करने के लिए बहुत सारे लोगों ने अपनी, अ, डिस्कशन की, बातचीत की, ठीक है। उसके बाद, अ, जो विडो रीमैरिज, अ, रीमैरिज के लिए बोला था कि और विधवा औरतों को दोबारा शादी करने का मौका मिलना चाहिए, उसके ऊपर भी बहुत सारे लोगों ने जो था मतलब बातचीत की थी, डिस्कशन की थी। लेकिन जब ये चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट जब पास किया गया 1929 में, तो इस पे इतनी ज़्यादा डिबेट्स और स्ट्रगल जो था वो नहीं देखा गया जितना पहले देखा गया था। इस एक्ट के तहत जो आदमी, अ, 18 साल से बिलो होगा और जो औरत 16 साल से छोटी होगी वो शादी नहीं कर सकते। लेकिन अब ये लिमिट जो है वो बढ़ा दी गई है, जैसे अब आदमियों के लिए 21 कर दी है और औरतों के लिए 18 कर दी है, ठीक है। तो यहाँ पे ये पिक्चर जो है वो ये बता रही है, this is a picture of a child bride at the beginning of the twenty century. Twenty century के स्टार्टिंग में चाइल्ड ब्राइड जो थी उसकी ये पिक्चर है। Uh, did you know that even today over 20% of girls in India are married below the age of 18? क्या आप लोग जानते हैं कि अ-, आज भी 20% लड़कियां ऐसी हैं इंडिया के अंदर जिनकी शादी जो है वो 18 साल से पहले ही करवा दी जाती है। अब आता है कास्ट एंड सोशल रिफॉर्म। समाज में और जाति में किस तरह से बदलाव लाया गया। कुछ सोशल रिफॉर्मर जो थे वो ये डिस्कस करते थे कि कास्ट इनइक्वालिटीज़ जो हैं वो भी मतलब बहुत ज़्यादा हो रही हैं, तो उनके अगेंस्ट वो क्रिटिसाइज़ करते थे। जैसे राम मोहन रॉय हो गया, उन्होंने एक बुद्धिस्ट टेक्स्ट को ट्रांसलेट किया जिसमें ये बताया गया था कि कास्ट को लेके तो कभी कोई बात हुई नहीं भाई, कास्टिज्म तो कुछ है ही नहीं है। प्रार्थना समाज जो था adhered to the tradition of bhakti that believed in spiritual equality of all caste. प्रार्थना समाज में एक ट्रेडिशन था भक्ति का जिसमें ये मानना था कि सभी कास्ट जो है वो इक्वल होती हैं। बॉम्बे की अगर आप बात करेंगे तो परमहंस मंडली जो थी उन्होंने 1840 में क्या किया था, काम किया था ताकि कास्ट सिस्टम को ख़त्म किया जा सके। बहुत सारे रिफॉर्मर्स जो थे और, अ, रिफॉर्म एसोसिएशन के जो मेंबर्स थे, ठीक है, वर, अ, पीपल ऑफ अपर कास्ट, वो, अ, अपर कास्ट के लोग थे। Often in secret meeting, secret meetings में क्या होता था, ये जो रिफॉर्मर्स थे ना कास्ट टैबूज को वायलेट करने के लिए यह क्या करते थे, साथ में बैठ के खाते थे और साथ में एक दूसरे को टच भी करते थे ताकि कास्ट प्रेजुडाइज जो भी उनकी लाइफ पे अफेक्ट कर रहा है उससे क्या मिल सके, छुटकारा मिल सके, ठीक है। मतलब, अ, दे-, कहने का ये मतलब है कि देखिए कुछ एसोसिएशंस थी और कुछ रिफॉर्मर जो थे ना वो अपर कास्ट से बिलोंग करते थे। तो आपको जैसे हमने स्टार्टिंग में ही पढ़ा था कि अपर कास्ट के लोग जो थे वो लोअर कास्ट के लोगों के साथ ना ही टच होते थे, ना ही उनके साथ खाते थे, ना ही उनको अपने रास्ते से गुजरने देते थे। लेकिन जैसे ये कास्ट मूवमेंट चली थी कि कास्ट को ख़त्म करने के लिए मूवमेंट चलाएगी, तो अपर कास्ट के लोग जो थे वो लोअर कास्ट के लोगों के साथ बैठ कर खाते थे, उनके साथ बैठते थे, उनको एक टच करते थे, ताकि ये जो कास्ट प्रेजुडाइज का मतलब चल रहा है ना, सिस्टम चल रहा है, इसको ख़त्म किया जा सके, लेकिन सीक्रेट मीटिंग्स के अंदर, तो मतलब छुप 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 छुपा कर। There were also other Who question the injustice of the caste social order. बहुत सारे लोग ऐसे भी थे जो कि कास्ट सोशल ऑर्डर के, के ऊपर क्वेश्चंस को मतलब बोलते थे कि यहाँ पे तो कुछ गलती है ही नहीं है, कुछ इनजस्टिस तो हो ही नहीं रहा कास्ट सोशल ऑर्डर के अंदर, ठीक है, मतलब क्वेश्चन कर रहे थे। During the course of the nineteen century, nineteen century के चलते क्रिश्चियन मिशनरीज जो थी उन्होंने बहुत सारे स्कूल्स खोले ट्राइबल ग्रुप्स के लिए और लोअर कास्ट चिल्ड्रंस के लिए। मिशनरीज यानी कि देखिए जब ब्रिटिशर्स का टाइम पीरियड था बहुत सारे लोग यूरोप से बिलोंग करते थे, ब्रिटिशर्स जो थे वो यूरोप के, अ, कंट्री से ही आए हुए थे, अ, तो वो लोग क्रिश्चियन धर्म के थे और वो इंडिया के अंदर इसलिए आए थे ताकि इंडिया के लोगों का धर्म जो है वो परिवर्तन कर सके, चेंज करवा सके, लेकिन वो ऐसा तो नहीं कर सके, बट उन्होंने एक अच्छा काम किया कि उन्होंने ट्राइबल ग्रुप्स और लोअर कास्ट चिल्ड्रंस के लिए स्कूल्स खोले। These childrens were thus equipped with some resources to make their way into a changing world. इन बच्चों को जो था क्या किया गया, बहुत सारे रिसोर्सेज प्रोवाइड किए गए ताकि ये पढ़े और अपने वर्ल्ड को, अपने, अ, देश के अंदर बदलाव ला सकें। उसी समय पे जो पुअर्स थे वो गा-, गांव छोड़कर शहर जाने लगे क्योंकि वहाँ पे अब नए नए काम जो थे वो क्या हो रहे थे, ओपन अप हो रहे थे। There was, uh, work in the factories, factories के अंदर काम था दैट वर कमिंग अप जो कि अभी शुरू होने वाली थी और जॉब्स जो थी वो म्यूनसिपैलिटीज़ के अंदर देखने को मिल रही थी। जैसे कि हमने चैप्टर 6 में भी पढ़ा था, जब मैंने आपको Weavers, Iron Smelters and Factory Owners के बारे में बताया था कि नई नई फैक्ट्रीज डेवलप होने लगी थी, तो उसी फैक्ट्रीज़ के डेवलप होने के बाद लोगों को बहुत सारा काम मिलने लगा। तो नई नई सिटीज़ का एक्सपेंशन होना, अ, हमने उसके बारे में पढ़ा था। Think of the new demands of labour this created, ठीक है। अब जैसे जैसे एक्सपेंशन होने लगा सिटीज़ का, इंडस्ट्रियलाइजेशन सेटअप होने लगा, तो डिमांड जो थी लेबर की, मजदूरों की, वो भी बढ़ने लगी। अब क्या काम क्या था, जैसे drains had to be dug, drains मतलब नालियाँ वगैरह होगी, इनको मतलब खोदा गया, रोड्स बनाए गए, बिल्डिंग्स कंस्ट्रक्ट की गई, सिटीज़ को साफ़ करवाने का काम था, और ये सारे काम जो थे उस समय पे, अ, क्या हो रहे थे, आ रहे थे, मतलब देखने को मिल रहे थे, जिसके लिए लोग जो थे अपना गांव छोड़कर काम के लिए जा रहे थे। अब इनके लिए कूलीज चाहिए थे, ठीक है, कूली सामान उठाने वाले हो गए, डिगर्स खोदने वाले हो गए, कैरियर्स भी जो मतलब सामान उठा के एक जगह से दूसरी जगह पे पहुंचा सके, bricklayers, sewage cleaners, sweepers, palanquin bearers, palanquin bearers वो होते हैं जो पालकी उठाते हैं, रिक्शा पुलर्स, ये सारे के सारे जो थे ये क्या थे, ये वर्कर्स थे, ठीक है, ये लेबरर्स थे जो कि शहरों के अंदर आकर ये काम करना था इन्होंने। अब ये लेबर आनी कहाँ से थी, तो ये लेबर आनी थी विलेजेस से, स्मॉल टाउन से, और बहुत सारे लोग जो थे, लेबर जो थी इनमें से लो कॉस्ट से बिलोंग करती थी, जो कि शहरों की तरफ चल पड़ी ताकि ये जो डिमांड है इसको पूरा किया जा सके। Some also went to work in plantation, कुछ लोग जो थे वो प्लांटेशन का काम करने चले गए। जब मैंने आपको एग्रीकल्चर के बारे में पढ़ाया था, एग्रीकल्चर चैप्टर के बारे में, तो उसमें हमने प्लांटेशन के भी बारे में पढ़ा था, जहाँ पे एक फील्ड के ऊपर बहुत बड़ी-बड़ी जो है क-, कल्टीवेशन की जाती है, जैसे, अ, टी प्लांटेशन हो गया, कॉफ़ी प्लांटेशन हो गया, रबर प्लांटेशन हो गया।
तो कुछ जो थे ये काम कर रहे थे, लेकिन कुछ जो थे वो प्लांटेशन के काम के लिए आसाम चले गए, मॉरिशियस चले गए, ट्रिनाड ट्रिनाडाद चले गए, इंडोनेशिया चले गए। और work in the new location was often very hard, और नए जगहों पे काम करना जो था वो बहुत मुश्किल हो रहा था। लेकिन जो पुअर थे और वो लोग जो कि लो कास्ट से बिलोंग करते थे, उन्होंने इस अपॉर्चुनिटी को लिया और उन्होंने बोला कि अपर कास्ट लैंड ऑनर्स से अ, अब, मतलब दबने से अच्छा है कि वो दूसरी जगहों पे जाएँ और वहाँ जाके काम करें, ठीक है। तो ये जो है ये आपको एक शिप बताई हुई है, कूली शिप नाइनटीन सेंचुरी की। ये कूली शिप है नेम्ड जॉन एलियन, जो कि क्या करते थे, बहुत सारे इंडियन लेबरर्स को मॉरिशियस लेके जाते थे और वहाँ पे जाके उनसे हार्ड, मतलब बहुत variety of forms of hard labour जो था, मतलब अलग-अलग तरह के काम जो थे वो करवाते थे। Most of these labourers were from low caste, और उन लेबरर्स में से मतलब मजदूरों में से ज़्यादातर जो थे वो क्या थे, छोटी जात से बिलोंग करते थे। अब आता है who could produce shoes, पर शूज़ को कौन प्रोड्यूस करता था, शूज़ कौन बनाता था। Leather workers have been traditionally held in contempt since they work with dead animals which are seen as dirty and polluting. Leather worker जो चमड़े का काम करने वाले थे ना, उनको बहुत गंदा माना जाता था और पोल्यूटिंग माना जाता था, क्योंकि वो क्या करते थे, मरे हुए जानवरों की खाल से वो क्या करते थे, जूता बनाते थे। During the first world war, first world war के दौरान क्या हुआ, there was a huge demand for shoes for the armies, और एक बहुत ज़्यादा डिमांड जो थी वो बढ़ गई थी कि आर्मी के बंदों के लिए शूज़ की डिमांड जो थी वो बढ़ने लगी थी कि जो आर्मी सोल्जर्स हैं उनको शूज़ चाहिए। Caste prejudice against leather workmen that only the traditional leather workers and shoemakers were ready to supply army shoes so they could ask for high prices and gain impressive profits. अब क्या था, जिस तरह से कास्ट सिस्टम चल रहा था तो उस कास्ट सिस्टम के अगेंस्ट क्या हो रहा था, लेदर वर्क जो था वो सिर्फ और सिर्फ वो लोग कर सकते थे जो कि छोटी जात के थे, ठीक है। लेकिन अब ये डिमांड बढ़ती जा रही थी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान, तो बहुत सारे लोगों ने ये काम भी अपना लिया क्योंकि वो इस काम से ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट जो था वो कमा सकते थे। अब ये यहाँ पे देखिए, ये मदिगाज हैं जो कि शूज़ बनाने वाले हैं और ये आंध्र प्रदेश के रहने वाले हैं, यानी कि मदिगाज जो थे शू मेकिंग, शू मेकर्स थे। Madigas were an important untouchable caste of present day Andhra Pradesh. उस समय पे आज की अगर आप बात करेंगे आंध्र प्रदेश में मदिगाज जो थे वो एक इंपॉर्टेंट अनटचेबल कास्ट थी जो कि क्या बनाते थे, जूता बनाते थे। They were experts at cleaning hides, tanning them for use and serving sandals. ये क्या करते थे, चमड़े को साफ़ करते थे, उसके लेदर, लेदर का यूज़ करके शू बनाते थे और चप्पल वगैरह सैंडल्स वगैरह को सीते थे। फिर उसके बाद था there were other two jobs, और भी बहुत सारी जॉब्स थी, जैसे आर्मी जो थी, आर्मी अपॉर्चुनिटी जो थी वो लोगों को दी जा रही थी। A number of Mahar people, Mahar एक तरह की कास्ट है, ठीक है, who was regarded as untouchable, Jin untouchable जिनको मतलब अनटचेबल या लोअर कास्ट से जो है वो बिलोंग करते थे, उनको महर रेजिमेंट में क्या मिलने लगे, जॉब मिलने लगे। यानी कि ब्रिटिशर्स ने एक रेजिमेंट बना दी, महर रेजिमेंट, उसमें क्या होता था, अनटचेबल्स को या महर पीपल्स को जॉब ऑफर की जाती थी।
The father of B R Ambedkar, Bhimrao Ambedkar के जो फादर थे, जो कि दलित मूवमेंट के लीडर भी रहे, उन्होंने आ, क्या किया, आर्मी स्कूल में पढ़ाना शुरू कर दिया। उसके बाद no place inside the classroom, classroom के अंदर कोई भी जगह नहीं दी जाती थी छोटी जात के लोगों को। बॉम्बे प्रेसिडेंसी के अंदर जैसे 1829 की अगर हम बात करें तो अनटचेबल जो थे उनको गवर्नमेंट स्कूल्स में भी अलाउ नहीं था कि वो वहाँ जाके पढ़ सकें। When some of them pressed hard for that right, जब कुछ लोगों ने उसके लिए मतलब उस अधिकार के लिए लड़ना शुरू किया, उनको अलो तो कर दिया कि वो जो है वो स्कूल के अंदर एंटर कर सकते हैं, लेकिन वो क्लासरूम के अंदर तब क्लासरूम के अंदर तब भी जो थे वो नहीं बैठ सकते थे। उनको जो था वो क्लासरूम के बाहर वरांडा में बिठाया जाता था और लेसन्स को सुनने के लिए बोला जाता था, क्योंकि उनका ये अपर कास्ट के लोगों का ये मानना था कि अगर छोटी जात के लोग स्कूल के अंदर आके हमारे बच्चों के साथ पढ़ने लगे तो हमारे बच्चे जो हैं वो गंदे हो जाएंगे, ठीक है। इसीलिए उन्होंने डिमांड रखा कि ठीक है, आपने इनको आने तो दे दिया, मतलब स्कूल्स के प्रिंसिपल्स को, हेडमास्टर्स को बोला कि भाई आपने इनको आने तो दे दिया, ठीक है, लेकिन ये हमारे बच्चों के साथ बैठकर नहीं पढ़ेंगे, इनको बाहर बैठकर ही पढ़ना पड़ेगा। ये है Dublas of Gujarat carrying mangoes to the market. Dublas जो है ये क्या कर रहे हैं, मैंगोज़ को मार्केट में लेके जा रहे हैं। दुबलाज लेबर जो था ये अपर कास्ट लैंड ओनर्स के लिए काम करते थे, उनकी ज़मीनों पे काम करते थे, खेती बाड़ी करते थे और और भी बहुत सारे अलग अलग तरह के काम करते थे। कहाँ पे, अपर कास्ट के घरों में। अब demands for equality and justice, justice और इक्वालिटी की डिमांड जो थी वो बढ़ने लगी कि भाई अन्याय अन्याय होना चाहिए और एक समानता जो है वो सबको मिलनी चाहिए। तो second half of the nineteen century के चलते पीपल जो थे नॉन ब्राह्मण कास्ट से उन्होंने मूवमेंट्स करना शुरू कर दिया कास्ट डिस्क्रिमिनेशन के अगेंस्ट, यानी कि ये जो का जाति भेदभाव हो रहा था ना, इसके अगेंस्ट नॉन ब्राह्मण कास्ट के लोगों ने मूवमेंट चलाना शुरू कर दिया और डिमांड करने लगे कि हमें भी एक समानता मिलनी चाहिए, सामाजिक समानता हमें भी मिलनी चाहिए और समाज के अंदर न्याय होना चाहिए। अगर अब इसमें कौन कौन से लोग जो थे जिन्होंने मतलब आप बोल सकते हैं जिन्होंने डिमांड करा या फिर जिन्होंने मूवमेंट जो थी चलाई ताकि लोगों को इक्वालिटी मिल सके, जस्टिस मिल सके, इसमें से थे एक सतनामी मूवमेंट, सतनामी सतनामी मूवमेंट जो कि सेंट्रल इंडिया जैसे महाराष्ट्र झारखंड वाला एरिया हो गया, वहाँ पे सतनामी मूवमेंट चलाएगी किसके द्वारा, घासीदास के द्वारा, जिन्होंने लेदर वर्कर्स के लिए काम किया, उनके सोशल स्टेटस को जो है इम्प्रूव किया जाए। इन्होंने इस तरह से मूवमेंट चलाई ताकि उनके सोशल स्टेटस के अंदर इम्प्रूवमेंट लाई लाई जा सके। अगर आप ईस्टर्न बंगाल की बात करेंगे तो हरिदास ठाकुर मतुआ जो थे एक सेक्ट था जिन्होंने चंडाला कल्टीवेटर्स के लिए काम किया। हरिदास का ये क्वेश्चन था कि Brahmanical text that supported the caste system, उनका ये मानना था कि ब्राह्मण जो है वो टेक्स्ट लेके आते हैं और बोलते हैं कि कास्ट सिस्टम जो है वो मतलब ये ये बताता है, लेकिन इस तरह का जो चीज़ है वो कहीं पर भी नहीं लिखी हुई है, किसी भी ग्रंथ के अंदर, किसी भी बुक के अंदर, टेक्स्ट के अंदर कहीं भी नहीं लिखा हुआ है कि कास्ट सिस्टम होना चाहिए या कोई भी मतलब रिचुअल जो मतलब उस समय पे परफॉर्म किए जा रहे थे, सोशल इवल जो है वो होने चाहिए।
अब in what is present day Kerala, अगर आप केरला की बात करेंगे तो एक गुरु थे इझावा कास्ट के, ठीक है, इझावा एक कास्ट थी, उससे एक गुरु थे श्री नारायण गुरु। ये क्या करते थे, ये बोलते थे कि हमारे लोगों के बीच में यूनिटी होनी चाहिए, इसलिए इन्होंने आर्ग्यू भी किया कि लोगों को अनइक्वली जो है वो ट्रीट ना किया जाए कास्ट के डिफरेंसेस पे, लोगों के साथ मतलब भेदभाव नहीं करना चाहिए कास्ट को लेके। उनके अकॉर्डिंगली सारे के सारे लोग जो हैं ह्यूमन काइंड जो है वो एक ही कास्ट से बिलोंग करता है, एक ही जात से जो है वो बिलोंग करते हैं। One of his famous statement was, उनकी एक फेमस स्टेटमेंट थी वो थी ओरु जाति ओरु मातम ओरु दव्यम मनुष्यन्यु। कहने का मतलब है one caste one religion one god for human kind. एक जाति होनी चाहिए, एक धर्म होना चाहिए और एक ही भगवान होता है इंसान के लिए, ठीक है। उसके बाद क्या था, all these sects were founded by leaders who came from non Brahmin caste and worked amongst them. ये जितने भी सेक्ट्स थे ना, ये सारे के सारे नॉन ब्राह्मण कास्ट से थे। ब्राह्मण कास्ट वालों को तो कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा था क्योंकि वो तो अपर कास्ट में आते थे। सारे के सारे ये जो मूवमेंट चलाई गई थी ना, ये उन लीडर्स के द्वारा चलाई गई थी जो कि लोअर कास्ट के लोग थे और उन्होंने उन, उसके लिए काम भी किया कि ताकि लोअर कास्ट के लोगों का जो स्टेटस है उसको इम्प्रूव किया जा सके। उन्होंने कोशिश किया, they try to change those habits and practices which provoke the contempt of dominant caste. उन्होंने वो अपनी आदतें, अपनी प्रैक्टिसेस जो थी वो चेंज करने की कोशिश की जो कि उन्हें डोमिनेंट कास्ट में, डोमिनेंट कास्ट बनाती हैं। They try to create a sense of self esteem among the subordinate caste. Upper caste के अगेंस्ट उन्होंने अपने मन में जो था वो इज्जत लाने की कोशिश की ताकि वो दूसरों के लिए सामने नीचा ना बन सके। ये थे आपके श्री नारायण गुरु। तो ये वीडियो बहुत लंबा हो गया, आई थिंक आपको आज का टॉपिक जो है वो अच्छे से समझ आया होगा। तो आज के लिए हम यहीं तक रखते हैं। किसी को कोई डाउट है या कुछ समझ ना आया हो तो वो मुझे पूछ सकता है, ठीक है। वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। Thank you and have a good day.